हेलो दोस्तों, ये विजन IAS mains का एथिक्स का केस स्टडी का क्वेश्चन है। आधार कार्ड का डाटा लीक हो गया है और आप उससे जुड़े रिलेटेड अधिकारी हैं, तो इस पर जो सीनियर है उन्होंने आपको पत्रकार के द्वारा डाटा लीक किया गया है या उजागर कर दिया है मैटर, उसको आप कैसे निपटेंगे। चलिए इस, इसको पढ़ते हैं। देखिए, आप नागरिक के बायोमेट्रिक आंकड़े के संग्रहण, भंडारण और संरक्षण हेतु उत्तरदायी एक सरकारी एजेंसी के एक वरिष्ठ अधिकारी है। मतलब एक जो बायोमेट्रिक कलेक्शन होता है डाटा का, उसका आप एक अधिकारी हैं, ठीक है। परिचालन विस्तार के कारण एजेंसी आंकड़ा संग्रहण हेतु तृतीय पक्ष को नियोजित करता है, ठीक है। आंकड़े के कलेक्शन के लिए जो एजेंसी है, जो वो गवर्नमेंट की एजेंसी है, वो क्या थर्ड पार्टी जो प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं या कोई भी हो उनको करती है, ताकि आप कलेक्ट करने में मदद करिए जो एक्सपर्ट होते हैं। तृतीय पक्ष द्वारा पैसा के बदले सुरक्षा उल्लंघनों एवं आंकड़ों के लीकेज की सूचनाएं मिली हैं। तृतीय जो पक्ष जिससे कलेक्ट करने के लिए बोला गया कि उसने कुछ पैसे मान लीजिए लाख रुपए, एक करोड़ रुपए देके डाटा लीक कर दिया दस करोड़ लोगों का, इस तरह का एक एग्जाम्पल समझ लीजिए। एक समुच एक सम, एक प्रमुख समाचार पत्र के एक पत्रकार द्वारा एक स्टिंग ऑपरेशन किया जाता है और चल रहे भ्रष्टाचार को प्रदर्शित करने वाले एवं सार्वजनिक आंकड़े सुरक्षित रखने में एजेंसी की अक्षमता को उजागर करने वाले कुछ आंकड़े आम जनता के समक्ष जारी जारी किए जाते हैं। मतलब एक प्रमुख न्यूज़ है, ठीक है, उसके द्वारा जो एक संपादक है उन्होंने क्या किया है कि जो एजेंसी की जो नाकामी रही है या फिर जो मिसमैनेजमेंट हुआ है उससे कहीं डाटा लीक हो गया है और उस चीज़ को वो न्यूज़ में रख देते हैं। तो एजेंसी जो है, जो गवर्नमेंट की एजेंसी है, एजेंसी के अध्यक्ष द्वारा इसे अनाधिकृत पहुंच वाला एक कार्य मानते हुए पत्रकार के विरुद्ध एफआईआर दर्ज करने और उसके खिलाफ आपराधिक कार्रवाई करने के लिए कहा जाता है। मतलब आपको एजेंसी के द्वारा के जो हेड हैं, मतलब जो अध्यक्ष हैं, उन, उनको आपको बोलते हैं कि आप इस रिपोर्टर के खिलाफ एफआईआर दर्ज करो, क्योंकि जो आधार कार्ड का डाटा है वो लीक के बारे में जानकारी देने से आम जनता में भरोसा टूटेगा। तो देखिए इसमें तीन क्वेश्चन है। क्या आप पत्र पत्रकार के विरुद्ध अध्यक्ष द्वारा चाही गई कार्रवाई कार्रवाई से सहमत है? अपने उत्तर के लिए उचित कारण बताइए, पहला। दूसरा, यदि आप सहमत हैं तो आपकी क्या कार्रवाई होगी? क्या आप मानते हैं कि पत्रकार का कार्य उचित है? अब देखिए लिखा मैंने कैसे है। पहला का, क्या आप पत्रकार के खिलाफ कार्रवाई करेंगे? देखिए, मैं पत्रकार के विरुद्ध एक्शन लेने के विरुद्ध हूं, ठीक है, क्योंकि हो रही चोरी की जानकारी तथा वास्तविकता को जनता के समक्ष रखना उसका कर्तव्य है, ठीक है। इन्होंने इसमें देखिए इसमें लिखा आर्टिकल उन्नीस का जिक्र करना था, मैंने किया नहीं, इसको और विस्तार करना था, मैंने छोटा लिखा है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या है, यदि आप असहमत हैं तो उसकी क्या कार्रवाई होगी? असहमत होने पर मैं अपने वरिष्ठ या मंत्रालय को इस विषय में सूचना दूंगा, क्योंकि बायोमेट्रिक आंकड़े की चोरी एक अपराध है और इससे हमारे देश की सुरक्षा भी खतरे में पड़ सकती है। देश के हित से कोई भी हित बड़ा नहीं हो सकता, ठीक है, देश के हित से कोई भी हित बड़ा नहीं हो सकता। दूसरा हो गया। अब देखिए सु में सी में क्वेश्चन क्या है, क्या आप मानते हैं कि पत्रकार का कार्य उचित है?
पत्रकार के कार्य को मैं आंशिक रूप से अनुचित मानता हूं। ठीक है, आंशिक रूप से, पूर्ण रूप से नहीं। देखिए, पत्रकार को वास्तविकता दिखाना जरूरी है, लेकिन कई बार ऐसा केसेस दर्ज हुआ है जिसमें कि आप न्यूज़ या मूवी मूवी में देखेंगे कि प्राइम मिनिस्टर से भी गलतियां हुई हैं। तो मान लीजिए प्राइम मिनिस्टर से दस अच्छे काम हुए हैं और एक अगर गलती हो गई है तो कुछ चीज़ें जनता का भरोसा न टूटे इसलिए छिपाई जाती है। कई जगह कोर्ट से भी गलतियां हुई हैं, ऐसा रिकॉर्ड में देखने के लिए मिलता। कई जगह सीनियर पुलिस ऑफिसर जो बहुत ईमानदार है, बहुत ऑनेस्ट है, लेकिन पैनिक होने की वजह से सिचुएशन ऐसा क्रिएट हुआ, उसके वजह से उनको परेशानी हुई है। तो क्या इसमें तो हर चीज़ को मीडिया में अगर दिखा दिया जाए ना तो फिर पता चलेगा सब लोग कहने लगेगा कि कोई ईमानदार है ही नहीं। लेकिन अगर सौ लोगों में से अगर दो लोग ईमानदार नहीं है तो क्या पूरा संस्था खराब हो जाता है? नहीं। तो इसीलिए यहाँ पे क्वेश्चन उठाया गया, इसीलिए मैंने लिखा है पत्रकार के कार्य को मैं आंशिक रूप से अनुचित मानता हूँ, पूर्ण रूप से अनुचित तो नहीं कर सकता क्योंकि उनका कार्य है सच्चाई को दिखाना, ठीक है। लेकिन अब देखिए, अगर आप देखा जाए तो आज तक पत्रकार का किसी घर में बहन के साथ या फिर उसे घर में कुछ हुआ है या फिर किसी उनके साथ किसी का रिलेशन है, वो चीज़ें तो बाहर बहुत कम आती हैं। तो पूरी तरह से अगर आप सत्यता है तो अपने बारे में भी सत्यता बताइए, ठीक है। तो कई जगह टीआरपी बढ़ाने के लिए ऐसा किया जाता है, है ना। तो पत्रकार के कार्य को मैं आंशिक रूप से अनुचित मानता हूं क्योंकि इससे भले ही पत्रकार के टीवी का टीआरपी बढ़ जाए, लेकिन इससे जनता का भरोसा टूट सकता है और पत्रकार को पहले मुझे खबर करनी चाहिए थी, ठीक है। हम एक्शन नहीं लेते तो उसके बाद विचार किया था कि करनी चाहिए थे कि आ, करनी चाहिए थे ताकि उपयुक्त कार्रवाई कर सको। देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है, यहाँ पे पता नहीं चल रहा है इसलिए मैंने नीचे लिख दिया। इसमें सेवन मार्क्स मिले हैं। देखिए इस क्वेश्चन से क्या सीख मिलता है, इस क्वेश्चन से देखिए सीख मिलता है दोस्तों कि अगर आपका एथिक्स में कमांड ठीक है, अगर आप ईमानदार हैं, ठीक है, आप एथिकल हैं, आंसर का क्वेश्चन का प्रेजेंटेशन पता है आपको, एथिक्स में आप बिना पढ़े अच्छा स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि केस स्टडी में एक आम नागरिक की तरह आपसे पूछा जाता है। आप सपोज जो सिचुएशन है वहां पे आप ऑफिस में बैठ जाइए, एक अपने दोस्त को पत्रकार बना दीजिए, ठीक है, एक किसी आदमी को एजेंसी का प्रमुख बना दीजिए, उसके बाद आंसर लिखिए। आप इमेजिन करके कि आप ऑफिसर हैं और आम जनता के बीच आम जनता विरोध कर रही है, आपका थुथू कर रही है, ठीक है, आपकी आलोचना कर रही है, उसके बाद देखिए आपका स्कोर कैसे नहीं बढ़ता है, ठीक है। I hope ये आंसर आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक और इसको दोस्तों के बीच शेयर जरूर कर दीजिएगा। Thank you.